तो दोस्तों Poco C3 की वीडियो पे 35k views होने के बाद आपका thanks मैं करना चाहता हूं, क्योंकि मुझे उम्मीद नहीं थी उस वीडियो पे 35k तक व्यूज़ जा सकते हैं, क्योंकि ऐसे नॉर्मल सा ही वीडियो था, क्योंकि बहुत सारे लोगों को वो ऑप्शन जो है कहीं भी मिल सकता था या कहीं भी यूट्यूब गूगल पे वो सर्च कर सकते थे, लेकिन अभी भी वो वीडियो करंटली चल रहा है। तो अगर आप अपने Poco C3 में गेम बूस्टर डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो वीडियो जरूर चेकआउट कर सकते हैं। अभी रिसेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पोको ने C3 के 2 मिलियन से ज़्यादा यूनिट्स बेच दिए हैं और क्वार्टर टू और 2021 की जो रिपोर्ट निकल कर आई है तो Poco C3 एक ऐसा स्मार्टफोन है जो कि लीड करता है पोको के रिवेन्यू को, तो मतलब काफ़ी ज़्यादा स्मार्टफोन्स पोको ने बेचे हुए हैं। तो इसी बीच गुड न्यूज़ ये है कि अगस्त का सिक्योरिटी पैच पोको के स्मार्टफोन में मिलना स्टार्ट हो गया है। अभी 30 अगस्त की बात है, इसका जो जिप फाइल्स वगैरह हैं वो रिलीज़ की गई थी और उस टाइम से Poco C3 के लिए इंडिया में अगस्त का अपडेट रिलीज़ करना शुरू किया था, लेकिन आज के ही दिन इसका वाइडर रोल आउट होना अभी शुरू हो गया है। तो आगे चलकर इस video में इस अपडेट के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। बिना टाइम वेस्ट किए इस इंटरेस्टिंग video में आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों ये जो latest update आया है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं ज़्यादा कुछ चेंजेस इस अपडेट में नहीं है। यहाँ पर सिर्फ अगस्त 2021 का सिक्योरिटी पैच ऐड किया गया है। तो ये एक अच्छी बात हो जाती है कि एंट्री लेवल का ये स्मार्टफोन है, लेकिन पोको ने अब इसे अगस्त के बिल्कुल लेटेस्ट तो नहीं कहेंगे क्योंकि सैमसंग अपने स्मार्टफोन्स में सितंबर का अपडेट देना शुरू कर गया है, लेकिन हाँ कह सकते हैं कि एक नया अपडेट या सिक्योरिटी पैच यहाँ पर दिया गया है। अब ये बात आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि अगस्त का जो अपडेट जिन जिन डिवाइसेस में दिया गया है, तो अगस्त अपडेट के साथ बहुत सारे बग्स कंपनीज ने फिक्स किए हैं। अदर कंपनीज की मैं बात करूं तो इस अपडेट के साथ जो है बहुत सारे पैचेस आपके स्मार्टफोन को लगने वाले हैं, यानी कि जो लूप होल्स या बैक होल्स वगैरह रहते हैं किसी भी वायरसेस वगैरह के लिए, मालवेज वगैरह के लिए, तो वो यहाँ पर क्लोज किए जाएंगे और सिक्योरिटी के सभी इश्यूज यहाँ पर सॉल्व किए जाने वाले हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस अपडेट को जाकर आप जरूर इंस्टॉल कीजिए, एक बार चेक कीजिए कि आपको ये अपडेट आया है या नहीं। साथ ही कम्युनिटी टैब में मैंने एक पोल रखा हुआ है, वहां पर जाकर आप जरूर वोट कीजिए कि क्या आपको ये अपडेट आया है या नहीं। बाकी दोस्तों मैं जानना चाहता हूं कि आपके पास अगर Poco C3 है तो कौन-कौन सी दिक्कतें आपको अपने Poco C3 में आ रही हैं, क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं कि भाई आपके साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि स्मार्टफोन्स जो एंट्री लेवल के स्मार्टफोन्स रहते हैं उनके साथ कोई ना कोई बग्स हमें देखने को मिलते हैं। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताओ। मैं प्लान कर रहा हूँ कि अब Poco C3 के लिए भी कंटिन्यूसली वीडियो लेकर आऊँगा, अगर आपकी डिमांड रहती है तो मैं ज़रूर ये चीज़ें करने की कोशिश करूंगा। तो बस इतना ही था दोस्तों इस video में, ज़्यादा लंबी ये वीडियो नहीं है। बाकी आप मुझे कमेंट करके अपनी राय बता सकते हैं। आपसे मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।